नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel free Sanskrit coaching classes में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है अस्माकम देश। ये निबंध है दोस्तों, और ये दस नंबर में पूछा जाता है कक्षा दसवीं। कक्षा दसवीं में दस नंबर में पूछा जाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दस पॉइंट, दस बिंदुओं के बारे में हम चर्चा करेंगे और आप उन दस बिंदुओं को याद करके दस नंबर ला सकते हैं किसी भी board परीक्षा में, जैसे MP board, UP board, Bihar board, जो भी board एग्ज़ाम होती है उसमें ये प्रश्न पूछा जाता है दस नंबर में, अस्माकम देश पर निबंध लिखिए। तो आप अच्छे से इसको समझ लें, इसकी व्याख्या सहित आज हम आपको बताएंगे। पहले संस्कृत में पढ़ेंगे, उसके बाद आपको उसका हिंदी अनुवाद भी बताएंगे ताकि आपको अच्छे से ये याद हो जाए। तो इन दस बिंदुओं को आप अच्छे से पढ़ लें और दस नंबरों को बिल्कुल पक्का कर ले। और लास्ट में आपको हम इसका पूरा स्क्रीनशॉट भी दे देंगे ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट लेके बार-बार इसका रिवीजन करें और इसको आप अच्छे से पक्का कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। यदि आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दे एक बार, और कमेंट करके हमें अवश्य बताएं कि आपको अगले बार जब भी हमारा वीडियो आए तो किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, ताकि उसके ऊपर हम वीडियो बना दें तो वो टॉपिक भी आपका क्लियर हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। देखिए, सबसे पहले भारतो अस्माकम देश, भारत हमारा देश है। भारतो अस्माकम देश, ये एक पॉइंट आपका यहाँ पर हो जाता है। भारतो अस्माकम देश, भारत हमारा देश है। अस्माकम देशोति विशाला अस्ति, हमारा देश विशाल है, बहुत बड़ा है, हमारा देश बहुत बड़ा है। अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट है अश्व उत्तर श्याम दिशि हिमालय वर्तन्ते, इसके उत्तर दिशा में हिमालय वर्तन्ते, कि उत्तर दिशा में क्या है, हिमालय है। अगला पॉइंट देखिए, सागर अस्य पाद प्रक्षालनम करोति, सागर इसका क्या करता है, पैरों को छूता है, स्पर्श करता है, सागर इसके पैरों को स्पर्श करता है। अगला पॉइंट देखिए, अस्य भूमि सस्य श्यामला अस्ति, यहाँ की भूमि क्या है, हरी भरी है। अगला पॉइंट देखते हैं, बहुत ही सरल है दोस्तों, आसानी से आपको याद हो जाएंगे। यदि आपको पढ़ने में कोई दिक्कत आ रही है तो वीडियो को थोड़ा सा रोक लें और जिसके बाद में वापस थोड़ा सा पीछे करके वापस जिस जो भी पॉइंट आपको समझ में नहीं आए उसको वापस देखें आप, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। दो से तीन बार देखें, बार बार देखें उसको, उसका अर्थ को जानने की कोशिश करें ताकि आपको ये निबंध अच्छे से याद हो जाए। बहुत ही सरल करके आपके लिए हम लेकर आए ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए और आप दस नंबर इसमें से लेकर आए, एक भी नंबर आपका इसमें से कटना नहीं चाहिए।
देखिए अगला पॉइंट देखते हैं हम, अस्माकं देशे अनेका प्रदेशाः सन्ति। अस्माकम हमारे देश में अनेक प्रदेश है। हमारे देश में क्या है? अनेक प्रदेश है। अगला पॉइंट देखिए, अस्माकं देशे अनेका भाषा सन्ति। हमारे देश में अनेक भाषा भी है, अनेक भाषा का प्रयोग किया जाता है। अगला देखिए, अस्मिन् देशे विभिन्न धर्मावलंबिनः वर्तन्ते। इस देश में विभिन्न धर्मावलंबी है। इस देश में क्या है? विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोग भी रहते हैं। अगला देखिए, अगला बिंदु, अगला बिंदु है अस्माकं देशे विविध संस्कृतया संस्कृतियाँ सन्ति। हमारे देश में विविध कई प्रकार की संस्कृति है। हमारे देश में कई प्रकार की संस्कृति को भी माना जाता है। देखिए अगला, परम सर्वासु संस्कृतिषु सदृशम वर्तन्ते। परम सभी संस्कृतियों को सबसे ऊपर माना जाता है, एक समान रूप से अपनाया जाता है। ऐसा नहीं है कि किसी ये दूसरी संस्कृति का लोग है तो उसमें भेदभाव किया जाता है, ऐसा नहीं किया जाता है। सभी संस्कृतियों को सदृश समान रूप से माना जाता है। अगला देखिए, भारते अनेकानि ऐतिहासिक स्थल स्थलानि सन्ति। भारत में अनेक ऐतिहासिक स्थल भी है। भारत में कई प्रकार के ऐतिहासिक स्थल भी है। अगला अगला है भारते गंगा यमुना गोदावरी सरस्वती नर्मदाया नदियाँ प्रवहन्ति। भारत में गंगा यमुना गोदावरी सरस्वती नर्मदा नदी नदियाँ बहती है। भारत में ये प्रमुख नदियाँ भी बहती है। और अगला देखिए, और लास्ट है हमारा बिंदु। दोस्तों आपको यदि तेरह पॉइंट याद हो जाते हैं तो तेरह करना है, यदि नहीं होता है तो आपको सिर्फ दस बिंदु याद करने हैं, जो भी आपको सरल लगे वो याद कर लेना। कथि कथितम अस्ति, कथितम अस्ति क्या कह रहा है? कथितम अस्ति कि कहा कहा है कि जननी जन्मभूमि स्वर्गदपि गरिष्यसि। जननी और जन्मभूमि स्वर्ग से भी महान होती है, ऐसा कहा जाता है। ऐसा कहा गया है कि जननी और जन्मभूमि स्वर्ग से भी महान होती है। तो ये दोस्तों आज के इस टॉपिक में हमारे थे तेरह पॉइंट। तेरह में से आपको कितने करना है? सिर्फ दस करना है। यदि आपको तेरह हो जाते हैं तो और भी अच्छी बात है, अगर नहीं होते हैं तो आपको सिर्फ दस बिंदु याद करने हैं और दस नंबर आप लेकर आ सकते हैं। बहुत ही सरल है, अच्छे से आपको हमने इसका हिंदी अनुवाद भी बता दिया है। यदि फिर भी आपको किसी प्रकार की कोई समस्या है तो आप कमेंट करके अवश्य बताएं हमें, ताकि उसके ऊपर हम वापस एक नया वीडियो बना दें।
ठीक है, तो ये सभी board परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिसके बाद में अब आपको हम बता रहे हैं इसका स्क्रीनशॉट लेने का तरीका पूरा कर देते हैं, आपको स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, अस्माकम देश ये हमने पूरा कर दिया, तो एक ही बार में आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, जिससे आप बार बार इसका रिवीजन कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों, सबसे अच्छी बात इसमें यह है, यदि आपको बार बार इसका अर्थ जानने की ज़रूरत पड़ती है तो आप क्या करें, जैसे हम आपको बता रहे हैं भारतो अस्माकम देश, जब हमने उसका हिंदी अनुवाद आपको बताया तो इसमें एक लाइन हमने छोड़ रखा है। ऐसे ही आप नोट्स जब बना रहे हैं तो एक लाइन छोड़कर लिख ले और उसका हिंदी अनुवाद भी लिख ले, ताकि आपको याद करने में आसानी हो जाए। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएं। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अपने सभी दोस्तों को जो भी टेंथ क्लास में हैं उनको शेयर करें। और हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं, यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को रेड कलर में नीचे सब्सक्राइब लिखा है, सब्सक्राइब करके घंटी की बटन को दबा ले, जिससे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और अच्छे से आप तैयारी कर सकें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।